Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज आप सबके साथ ज़बरदस्त hairdye शेयर कर रही हूँ, जो हमारे ग्रे हेयर को कवर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बहुत ही ज़्यादा असरदार है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लेंगे आंवला। मैंने यहाँ पर जो greenamla है, अब उसका सीज़न आ गया है, वो लिया है, उसे अच्छी तरह से वॉश करके ग्रेट कर लिया है। ये नहीं है तो आप यहाँ पर ड्राई आंवला का यूज़ करेंगे एक मुट्ठी के आसपास। उसके बाद एक ग्लास, लगभग एक से डेढ़ गिलास डालेंगे पीने के पानी का, उसमें हम ये आंवला ऐड कर देंगे और इसे रखेंगे गैस के ऊपर। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। अब मैंने आंवला को गैस पर रखा था, उसके बाद मैंने इसमें डाला एक से डेढ़ चम्मच मेथी दाना। देखिए आंवला तो हम सबको पता है बालों को काला करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, पर उसके साथ हमने डाला है मेथी दाना, क्योंकि ये बाल काले होने के साथ साथ बहुत ही तेज़ी से बढ़ेंगे भी। उसके बाद मेथी दाना के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हिबिस्कस के, मेरे पास दो तीन फ्लावर्स थे तो मैं वो डाल रही हूँ, ठीक है। अगर आपके पास दो तीन इस तरह से फ्लावर्स हैं या सूखे फ्लावर्स हैं तो डाल दीजिए, नहीं है तो फ़िलहाल में आप इसे यहाँ स्किप कीजिए, हम आगे हिबिस्कस के फूलों का पाउडर यूज़ करेंगे। नहीं है तो आप क्या करेंगे, मेथी दाना और सिर्फ आंवला को अच्छी तरह से दस मिनट तक बॉईल करेंगे। दोनों बॉईल हो जाए उसके बाद इसे ढककर रख देंगे ठंडा होने के लिए, क्योंकि जो मेथी दाना है उसे फूलने के लिए काफ़ी टाइम लगेगा। अब जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए, मेथी दाना अच्छी तरह से फूल जाए, तो इसे मैं इस तरह से हाथ से ही मसल रही हूँ। चाहे तो इसे आप ग्राइंड करके भी छान सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमने मेथी दाना की मात्रा यहाँ पर कम डाली है तो इसे हम छान सकते हैं। तो मैंने क्या किया, हाथ से ही इसे मसल लिया। उसके बाद मैंने इसे पतले कपड़े से छान लिया, किसी मसलिन क्लॉथ से या किसी पतले कपड़े से इसे अच्छी तरह से आप छान लें। उसके बाद मैंने लिया है लोहे का बर्तन, उसमें डालेंगे दो चम्मच के जितना रोस्टेड आंवला पाउडर। पहले भी हमने आंवला का यूज़ किया है, यहाँ पर भी अब हम रोस्टेड आंवला पाउडर कैसे बनाते हैं मैंने बहुत सारे वीडियोस में बताया है। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पर सिर्फ आधा चम्मच बीटरूट पाउडर। देखिए बीटरूट पाउडर शाइन भी देगा कलर के साथ साथ। उसके बाद डालेंगे एक चम्मच के जितना कॉफ़ी पाउडर, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर सिर्फ एक चम्मच डाला है हिबिस्कस के फूलों का पाउडर, क्योंकि मेरे पास फूल कम थे। आप लगभग डेढ़ चम्मच के जितना डालें, ठीक है। अगर आपने पहले फूल नहीं डाले हैं तो हिबिस्कस के फूलों का पाउडर लगभग डेढ़ चम्मच। उसके बाद हम इसमें जो डालेंगे वो डालेंगे भृंगराज पाउडर। ये सब जो पाउडर्स हैं ना, ये बालों को लंबी उम्र तक काला, लंबा, घना, मजबूत बना के रखते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच के जितना कत्था पाउडर। कत्था कलर को डार्क करने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अगर आपको कोई बात समझ में ना आए तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। अब यहाँ पर हमने अच्छे, काफ़ी अच्छे पाउडर्स यूज़ कर लिए हैं। अब जितने पाउडर्स हैं उतना ही लगभग मैं यहाँ पर हीना ऐड करूँगी। चाहें तो आप हीना की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने बालों के हिसाब से। आपके पूरे बालों में लगाना है या आपको सिर्फ जड़ों में लगाना है, वो आपके ऊपर डिपेंड है। उसके बाद जो हमने पानी बनाया था आंवला और मेथी दाना का, इससे इसका एक बहुत ही अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे, जैसे हम नॉर्मली हमेशा हीना का पेस्ट बनाते हैं, ठीक है। इस, इसे ढककर आपको ओवरनाइट 12 से 14 घंटे या फिर 24 घंटे के लिए ज़रूर रखना है। उसके बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा। चाहे तो इसमें थोड़ा सा आप लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर आज ऐड नहीं किया है। इसके बाद इसे अपने साफ बालों में छोटे छोटे सेक्शन कर करके लगाएं। 15 से 20 दिनों में एक बार ज़रूर लगाएं। उस दिन शैम्पू मत कीजिएगा, सिर्फ नॉर्मल पानी से ढाई से तीन घंटे बाद, ढाई से तीन घंटे कम से कम रखना। अगर हो सके तो थोड़ा उससे ज़्यादा भी रखना। शावर कैप ज़रूर पहन लेना, ठीक है। और मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना। Thanks for watching.